Assalamualaikum class, आज का जो आपका topic है वो chapter 1 की exercise 16 है जो कि division है division के concept से आप already familiar हैं लेकिन मैं एक question करी हूँ exercise के बागी questions आप उसी method से करेंगे first question है 261,000 and 51 divided by 31 division का यह sign है यह हमारे पास diviser है और यह dividend है 261,000 and 51 को आपनों separate करके थोड़ा सा लिखेंगे उसके बाद हमारे पास यहां पर 31 है और अंदर भी यहां पर two digits है तो इसलिए अंदर भी हम first two digits देखेंगे तो वो 26 है लेकिन 26 जो है वो 31 से छोटा है इसलिए हम 26 को नहीं ले सकते और हम लोग तीन नंबर लेंगे 261 तीनों को consider करेंगे और देखेंगे कि 31 के table में 261 कहां आता है हम divide multiply करेंगे separate rough work में जैसे 31 को अगर मैं 8 से multiply करती हूं तो वो आ रहे है 8 1 0 8 8 3 0 24 और 31 को अगर मैं 9 से multiply करी हूं तो वो आ रहे है 9 1 0 9 and 9 3 0 27 तो 279 is greater than 261 तो हम यह नहीं ले सकते हम इससे चोटा नंबर लेंगे 31 8 2 4 8 इसमें division में subtraction होती है अब हम इसको minus करेंगे तो 1 minus 8 नहीं हो सकता carry लाएंगे यहां 5 remaining 11 minus 8 3 and 5 minus 4 1 अब 13 31 और यहां है 13 13 छोटा है इसलिए हम लोग next number को नीचे लाएंगे 130 दुबारा से multiply किया और 8 31 4s आर 124 तो हमने उसको minus कर दिया again subtraction 0 minus 4 नहीं हो सकता carry लाएंगे 10 minus 4 6 2 minus 2 0 1 minus 1 0 6 remaining रह गया और यहां पर 31 है 6 छोटा है इसलिए हम लोग 5 को नीचे लाएंगे 65 31 2s are 65 62 sorry यहां पर 62 है 5 minus 2 3 and 6 minus 6 0 again 1 नीचे 31 1s are 31 subtraction 1 minus 1 0 3 minus 3 0 यह जो है यह हमारा remainder this is our answer quotient thank you you